आते ही विवादों से घिर जाने वाली नई शिक्षक बहाली नियमावली 2023 को लेकर विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है शिक्षक नियमावली 2023 को चुनौती दी गई है शिक्षक नियमावली 2023 को पटना हाई कोट में चुनौती दी गई है 2006 के नियम को खत्म किये बिना नया नियम लाया गया है बता दें कि 2006 में जिस एक्ट के तहत रिस्तरिय पंचायत राजवेवस्था को शिक्षक नियोजन का अधिकार दिया गया था उसको बिना खत्म किये नई नियमावली लाई गई STAT 2019 के तहप होने वाली नियोजन प्रत्रिया को अधूरा छोड़ दिया गया है 2019 के बहाली संबंधी विज्यापन में कुछ पदों की बहाली की गई शेश को रोग दिया गया नई नियमावली को समवेधानिक पहलू समानता के अधिकार और मानवाधिकार की दृष्टी से चनौती दी गई है नियोजित सिक्षक बहाली को लेकर अभ्यरती कई बिंदूओं पर कोट के दरवाजे तक पहुँच गए है उनका ये कहना है कि इतरी स्तरिय पंचायत विवस्था के तहज बहाली की परिक्रिया शुरू की गई थी और उसके तहज जो रूल्स बनाय गए थे वो आज भी एक्जिस्ट कर रहे हैं तो फिर किस आधार पर आटकिल 309 के तहट नई नियमावली का निर्मान कर दिया गया है और इसको ये नियमानुकूल नहीं मानते है साथी 2019 की जो ये विग्यप्ती है सरकार की उसमें विग्यप्ती संख्या 373 उसके तहट सारेरिक शिक्षक और हेल्थ इंस्ट्रक्टर की बहाली कर दी गई जबकि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी के जो कंडिडेट थे उनकी बहाली अभी तक नहीं की गई तो यह एक उचित कदम नहीं है सरकार का साथ ही जो STET 2019 की परिक्षा हुई थी उसके बाद जो मेरिट और नॉन मेरिट लिस्ट बनाई गई थी इसको लोग सब भृतियों के साथ चल मानते हैं उसके साथ ही दो STET 2019 के कुछ विशय थे जिसके प्रशनों को लेकर अभी तक मामला सब्जुडिस है तो उससे पहले इस प्रकार की नियमावली के तहट नहीं न्यूक्ति करना भी सही नहीं समझ रहे लोग दूसरी बात यह है कि सरकार ने साथ में चलन की न्यूक्ति को लेकर जो बार-बार भरम की स्थिती बनाए रखी और अब फिर से एक्जामनेशन की बात कह रहे हैं और उसमें भी नेगेटिव मार्किंग की बात कह रहे हैं तो इन तमाम विस्यों को लेकर अभ्यर्थी जो है वो कोट के दरवाजे तक पहुँच गए है ये तो बात हुई पटना हाई कोट की लेकिन बता दें कि पूरा मामला दिल्ली के सुप्रीम कोट के दरवाजे पर भी पहुचा हुआ है शिक्षक अभ्यर्थी शिक्षक बहाली नियमावली 2023 को तुगलकी फर्मान बता कर सुप्रीम कोट भी पहुच गए हैं स्टीटी नाइंटीज सिख्षक अभ्यार्थियों के साथ बिहार में बहुत ही अन्याय हुआ है इसी के लिए हम न्याय मांगने के लिए सुप्रीम कोट पहुचे हैं हमें विश्वास है कि मानिने चीफ जस्टिस महोदे विग्यापन का पालन करवाते हुए बिहार सरकार को सबक सिखाएगी हमें विश्वास है कि हम जीतेंगे और सुप्रीम कोट से हमें नयाय मिलेगी क्योंकि बिहार सरकार ने स्टीटी नाइंटीन सिख्षक अभ्यार्थियों को परतियोगता परिक्षा को पातता परिक्षा असावित कर दिया है हम इसे चैलेंज की हैं सुप्रिम कोट में हमें जीत मिलेगी हमें विश्वास है समिंदान पर हमें बावा साथ के समिंदान पर विश्वास है हमें लोगतन पर विश्वास है इस नितीश कुमार अहंकारी सरकार पर हमें विश्वास नहीं है खेर अब देखने वाली बात होगी कि कोर्ट का चहरी में पहुँचने के बाद नई शिक्षक बहाली नियमावली के तहर शिक्षकों की बहाली हो पाती है या पूरी प्रक्रिया अटक जाती है विरो रिपोर्ट विहार सर्थ झालसरे सर्थ झालस कि भी में और सर्थ